समाधी में लीन हुए महंत नरेंद्रगरी दर्शन के लिए उमण पड़ा संत समाज अंतिम विदाई के दौरान संतों की आँखों में छलके आँचों देखिए महंत नरेंद्रगरी की अंतिम यात्रा महंत नरेंद्रगरी की मौत के बाद संत समाज के साथ आम जन में भी घम का माहूल है महाराज की मौत का राज हर कोई जानना चाहता है कि आखिर वो क्या वजह थी जिसकी वजह से महाराज जी को अपनी जीवन लिला समाप्त करनी पड़ी आज सुभह से ही बागंबरी मठ में भारी संख्या में साध्यू संत मौजूद रहे महंत नरेंद्रगरी के शव का पोस्ट मौटम होने के तुरंत बाद उन्हें समाधी देने के तयारी शुरू हो गई थी समाधी देने से पहले महंत नरेंद्रगरी की शवयात्रा भी निकाली गई महंत नरेंद्रगरी के पार्थिव चरीर को संगम पर ले जाये गया लेकिन पोस्ट मोटम होने के बाद शरीर को संगम के जल में उतारना संभव नहीं था लेहाजा ट्रक में ही पार्थिव शरीर पर संगम का पवित्र जल छिड़का गया और संगम स्नान की आपचारिक्ता पूरी की गई हम मगजूद हैं बागंबरी मट के बाहर और आप देखके हैं नवें तिनी महराज्चा जो शिचाव है त्याद्र जो है वो पिकाली जा रही है तीधा बागंबरी मट से तीधा संगम के लिए जा रही है दो गाड़ियों को सजाया गया है जहां पर खत हैं सादू संगत हैं और एक गाड़ी आप पीछे देख सकते हैं ये भावपूर्च रधांजली की गाड़ी में लिखा हुआ है नरेंकिरी की फोटो लगी हुई है महराज्ची और धूल मालाओं से इस वाहन को सजाया गया है और आप देख सकते हैं कि किस तरीके से प् गंबडी मट है यहां पर नरेंकिरी महाराज रहते थे सादू संगों से मुलगात करते थे और आज उन्हिंके मट के सामने से मिकल रहा हामायसा सामने देख कि अधिए अधिया के लिए यहां से संगनम के लिए जाएगी संगनम में स्टान करने के बाद यात्रा यहां आएगी वापत और उसके बाद यहां पर भूस अवाधी है वो दी जाएगी आप देख सकते हैं मैं तक्वीरों में भी आपको दिखाने की कोशिश करूँगा कि आप देखें कि इतनी पूर मातला से सजाए गई है और बलबीर किरी आप देख सकते हैं कि जो फोटो बगल जो बलबीर किरी हैं वो बैठे हुए हैं जिनके लंबे बाल है और यह जात्रा मेहंत नरेंद्र गिरी का पार्थिव शरीर जब बागंबरी मठ पहुंचा तो उन्हें अंतिम विदाई देने के लिए बागंबरी मठ में ही उनके गुरू की समाधी के पास भू समाधी दी जाए उनके निर्देश के अनुपसार दिववंगत महंत का अंतिम संसकार बागंबरी मठ में नीबू के पेड के नीचे उन्हें समाधी देखर किया गया हम मजूद है बागंबरी मन पर जहां पर आप देख सकते हैं कि यहाँ पर महराज नरैंगिरी की जो समाधी जो समाधी विल्टुन यह दि चारी है सब्सक्राइब होने के बाद उनका शव्त यहां आया था वागंबरी ृद्धी आयड़िके वागंबरी गज्निक के बाद शवयात्रा से पथे संगम जाने के बाद वहार से हनुमादी के मंदि कि यहाद है जो आतमयत्या वाले ट्रक्ड़न में जब पत्र जो सामने आया था उसमें लिखा हुआ था कि नीबू के पेड़ के बगल उनकी समाधी दी जा है तो ये वही वो नीबू का जो पेड़ है जहाँ पर समाधी स्थल को बनाया गया है यह वही वो जगा है कि आप देख सकते हैं कि यहां पर जो है उनको रीती लिवाज के साथ यहां पर समाधी दी जा रही है। तो बेहट नम आखों से यहां पर अंतिम विदाई दी जा रही है कि सभी साथू संतों की यह मांग भी है कि जो भी इस मसले पर दोशी है उसके खिलाब कारवाई हो क्योंकि महाराज आज में हत्या नहीं कर सकते हैं दरसल जिस समें नरेंद्र गिरी को भू समाधी दी जा रही थी उस समें कई चीजों का पालन किया गया जैसे भू समाधी देने से पहले परदे से भू समाधी देने वाली जगहे को ढखा गया उसके बाद भू समाधी देने की प्रक्रिया शुरू की गई इस दोरान 13 अखाडों के प्रतिनिर्दी भी मौझूद रहे महंत नरेंद्र गरी को बागंबरी मठ में भू समाधी दी गई तभी अंतिम क्रिया शिष्य बलबीर गरी ने की बता गया है कि 10-12 फीट का गड़ा खोद कर महंत नरेंद्र गरी को भू समाधी दी गई हम मوجود है पागंबरी मठ के पीछे जहां पर नरेंद्र किरी माराज को भू समाधी दी आरी आप देख सकते हैं तस्वीरों में हाला की बीर्ड बहुत जादा है यहां से इनको जो है जो जगा है वो भू समाधी आज दी गई Aौला की आप देख सकते हैं कि सबते पहले शब यात्रा जब निकाली गई और शब यात्रा निकालने के बाद संगम ले जाये गया और संगम ले जाने के बाद पिर यहाँ पर लाया गया है और उसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं कि भाव जो है यहाँ पर जो लोग है वो यहाँ पर मौझूद है यहां पर भारी संक्या में यहां पर भग्द भी है साथी साथ अब आप देख सकते हैं कि इस तरीके से भू समाधी जो है वो यहां पर दी जा रही है तो हम यह कह सकते हैं कि यह अंतिम दर्शन जो जनता ने किया और उसके बाद आप देख सकते हैं आपको बता दें कि मेहंत नरेंद्रगिरी को बैठी हुई अवस्था में भू समाधी दी गई है सादू संतों के साथ ही जनता भी वहां मौझूद रही इसके साथ ही समाधी को भरने का काम तेजी से किया गया समाधी को भरने के बाद इस स्थल को गोबर से लीपा जाएगा जिसके लगबग एक साल बाद इस जगह पर मंदर के स्थापना की जाएगी मेहंत नरेंद्रगिरी के अंतिम दर्शन के लिए दूसरे प्रदेशों और शहरों से साधू संत पहुंचे है ब्यूरो रिपोर्ट पंजाब के सिरी टीवी हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे यूटीब चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाए अगर आप ये वीडियो फेस्बुक पर देख रहे हैं तो लाइक जरूर करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें धन्यवाद